नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है SS Autoworld इस यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ और एक नया video. इस video में हम बात करने वाले हैं Electric Scooter आप परचेस करने की सोच रहे हैं तो आपको जो यहाँ पे मैं parameters यहाँ पे video में डिस्कस करने वाला हूँ, इस parameters के ऊपर आपको सोचना है, क्योंकि जैसे जैसे दिन आगे बढ़ते जा रहे हैं गवर्नमेंट भी बढ़ावा दे रहा है Electric Scooter को परचेस करने के लिए। यहाँ पे अलग-अलग प्रकार के सब्सिडीज़ और, अ, इन आप बोल सकते हैं मदद भी कर रहा है सरकार। तो सबसे पहला जो parameters है, आपको बजट प्राइस सोचना है आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से कि आपको बजट सेट करना है, उस हिसाब से आपको इलेक्ट्रिक, Electric Scooter आपको चूज़ करना है। बहुत सारे टाइम पे क्या होता है कि आपको एक Electric Scooter आपको अच्छी लग जाती है बट वो ओवर प्राइस हो जाती है, आपकी बजट में बैठती नहीं। इसीलिए आपको सबसे पहले बजट आपको सेट करना है, उस हिसाब से ही आपको Electric Scooter परचेस करना है। जो सेकंड पैरामीटर यहाँ पे अपन डिस्कस कर लेते हैं वो है डिज़ाइन, मतलब कंस्ट्रक्शन। तो जो डिज़ाइन और लुक्स होते हैं वो डिपेंड करते हैं पर्सन टू पर्सन, क्योंकि जो चीज़ आपको अच्छी लगती है वो किसी दूसरे को अच्छी भी नहीं लग सकती है। पहले जो डिज़ाइन आता था Electric Scooter के साथ और Bike के साथ बहुत ही बेसिक डिज़ाइन आता था बहुत, बट अभी जो मार्केट में जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ती जा रही है बहुत अच्छी तरह की डिज़ाइन भी मार्केट में आने लगी है Electric Scooter और Bike में। बट इसमें और एक सजेशन मैं ऐड करना चाहता हूँ, Electric Scooter में आप स्पेशली लेडी और वुमन के लिए आप Electric Scooter लेना चाहते हो तो आपको एक लो स्पीड और लाइट वेट Electric Scooter के साथ जाना चाहिए। मैं यहाँ पे कहीं पे भी अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहा हूँ, मुझे पता है कि लेडी भी और वुमन भी बहुत अच्छी तरह से स्कूटर चला लेती है। और इसी में और एक पॉइंट ऐड करना चाहता हूँ कि आप ओवरवेट हो तो आपको एक अच्छी कंस्ट्रक्शन वाली बिल्ड क्वालिटी की आपको स्कूटर लेना है, ताकि आपका जो वेट है और आप कभी-कभी आप पिलियन राइडर के साथ आप चलाने वाले हैं तो आपको उस समय ऐसा नहीं होना चाहिए कि पावर लैग हो रही है, पावर कम हो रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए आपको अच्छी कंस्ट्रक्शन की और पावर की आपको स्कूटर लेना है। तो ये था पूरा इन्फॉर्मेशन डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन का। तो ये था सजेशन, आप डेफिनेटली इसके ऊपर वर्कआउट कीजिए आप Electric Scooter लेते समय कि डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छी तरह से होना चाहिए। इसके बाद जो थर्ड पैरामीटर है उसके ऊपर अपन डिस्कस कर लेते हैं, तो वो है फीचर्स। तो दोस्तों जो थर्ड पैरामीटर है फीचर्स, तो फीचर्स Electric Scooter और व्हीकल में बहुत ही अच्छी तरह से और एडवांस फीचर्स आने लगे हैं जैसे जैसे कंपटीशन बढ़ रही है, जैसे कि mobile connectivity, navigations, mobile application से आप पूरी जो व्हीकल है उसको आप डायग्नोस कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे कि जीपीएस कनेक्टिविटी, एग्जॉस्ट साउंड को बंद करना, ऑन करना, ब्रेक लीवर के adjustment, anti theft alarm, tyre lock, जैसे कि आपने पार्किंग करके गए आप टायर को लॉक कर सकते हैं ताकि आपकी गाड़ी चोरी ना, चोरी ना हो सके और यहाँ वहाँ ना जा, ना जा सके। इसके अलावा मोबाइल चार्जर, और side stand alarm, side stand on है तो आपकी व्हीकल आगे नहीं जाएगी, और ड्यूअल डिस्क ब्रेक, इस तरह के सारे फीचर्स आपको आने लगे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल के साथ। बट आपको एक बेसिक Electric Scooter लेना है तो आप जो बेसिक जो फीचर्स है लाइक आपको एंटी थेफ्ट अलार्म जो ज़रूरी है, टायर लॉक जो आपके व्हीकल के सेफ्टी के लिए ज़रूरी है, और ड्यूअल डिस्क ब्रेक, इस तरह के, के आपके जो फीचर्स है उस, उसके साथ आप परचेस कर सकते हो। इसके बाद जो नेक्स्ट पैरामीटर है उसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं, electric motor and battery. This is one of the best, one of the important factor to when आप परचेस कर रहे हैं Electric Scooter और Bike के लिए, क्योंकि आपको इसमें दो टाइप के व्हीकल आते हैं, वो है लो स्पीड और हाई स्पीड। लो स्पीड में आपको बहुत ही कम पावर की आपको मोटर मिल जाती है और बैटरी मिल जाती है। बैटरी की पावर भी बहुत ही लिमिटेड होती है। इसमें जो स्पीड लिमिटेशन हो जाता है, आप ज़्यादा हाई स्पीड में नहीं चला सकते क्योंकि उतनी पावर ही नहीं थी, गवर्नमेंट ने उसको अलाउ भी नहीं किया। लो स्पीड में आपको जो आरटीओ के रूल्स होते हैं वो भी आपको फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। हाई स्पीड जो सेकेंड वेरिएंट है उसके, उसके ऊपर बात कर लेते हैं। इलेक्ट्रिक मोटर उसकी जो होती है बहुत ही अच्छी पावर के साथ आ जाती है, उसमें बैटरी होती है उसकी भी अच्छी पावर होती है। इसमें आपको मैक्सिमम जो 85 टू 90 किलोमीटर की स्पीड मिल जाती है। तो आपको परफॉर्मेंस के मामले में कहीं पे भी आपको कंप्लेंट नहीं चाहिए तो आपको हाई स्पीड के साथ जाना चाहिए। आपकी ड्राइव रेंज ज़्यादा है तो आपको हाई स्पीड के साथ जाना चाहिए, नहीं तो आपको एक छोटे पर्पज़ है, आपको सिटी के लिए ही एक Electric Scooter चलाना है तो आपको लो स्पीड के साथ जाना चाहिए। और आपकी रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा हाई है, आपकी ड्राइव रेंज ज़्यादा है तो आपको हाई स्पीड के साथ जाना चाहिए। तो ये इलेक्ट्रिक मोटर और बैटरी, ये इसके ऊपर आपको सोचना है। इसके बाद जो नेक्स्ट पैरामीटर है उसके ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। तो नेक्स्ट पैरामीटर है चार्जिंग टाइम। अपनी जो डीजी, अपनी जो डेली की जो बिजी लाइफ है उसमें आपको टाइम निकालना है चार्जिंग टाइम करने के लिए, बैटरी चार्जिंग करने के लिए। तो ये इसके लिए इसके लिए भी आपको सोचना है। हर एक कंपनी अलग-अलग टाइम देती है बैटरी चार्जिंग करने के लिए, दो घंटे से आठ घंटा। इसमें आपको दो प्रकार की बैटरी मिल जाती है, एक लिथियम आयन की बैटरी मिल जाती है और दूसरी है लीड एसिड। लिथियम आयन की बैटरी है उसका चार्जिंग टाइम बहुत ही कम है, दो घंटा से चार घंटा। और जो लीड एसिड की बैटरी है उसका जो टाइम है चार आवर्स, फोर आवर्स से एट आवर्स, मतलब चार घंटे से आठ घंटे का टाइम लग जाता है। तो आज के डेट में आपको बैटरी लेनी है तो लिथियम आयन के साथ ही जाना चाहिए क्योंकि इसका चार्जिंग टाइम कम है। तो ये था फैक्टर बैटरी चार्जिंग टाइम का जो आपको, आपको समझना है आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से इलेक्ट्रिक व्हील, व्हीकल लेते समय। इसके बाद जो नेक्स्ट पैरामीटर है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट पैरामीटर है वारंटी। Electric Scooter में एक सबसे इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारी जो कंपनी है, छोटी कंपनी है, आपको एक साल की और दो साल की वारंटी मिल जाती है मोटर्स के ऊपर, बैटरी के ऊपर और कंट्रोलर के ऊपर।
बट बहुत सारी जो एडवांस और अच्छी कंपनी है वो आपको लगभग सिक्स टू एट ईयर्स की भी आपको वारंटी दे देती है मोटर्स के ऊपर और उसके बहुत सारे इक्विपमेंट के ऊपर। तो आपको वारंटी भी समझनी है अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से, उस हिसाब से ही प्रोडक्ट आपको परचेस करना है। इसके बाद जो नेक्स्ट पैरामीटर है उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट पैरामीटर है इंश्योरेंस। आपको पता है आप पेट्रोल व्हीकल ले रहे हो या इलेक्ट्रिक व्हीकल ले रहे हैं तो आपको इंश्योरेंस खरीदी, आपको इंश्योरेंस परचेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए और थर्ड पार्टी है मतलब आपके साथ जो अलग व्हीकल चलाने वाले हैं पेडेस्ट्रियन, उनके लिए इंश्योरेंस लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपकी व्हीकल कहीं पे डैमेज होती है किसी चीज़ की वजह से तो आपको वो ज़रूर मदद कर सकती है। तो डेफिनेटली आपको इंश्योरेंस खरीद करना है। इसके अलावा आपको ये video कैसे लगा, आपको डेफिनेटली ये हेल्प कर सकता है आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल चूज़ करने के लिए। तो दोस्तों आप SS Autoworld YouTube channel को आप फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये video कैसे लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाला हर एक नया video आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके। Thanks for watching.